बार बार चाहे लोवर कोट हो चाहे हाई कोट हो चाहे सुप्रीम कोट हो एक सवाल बार बार उठा है कि मनी ट्रेल कहां है पैसा कहां गया अरविंद केजरीवाल जी की गिरफतारी सिर्फ एक व्यक्ती के बयान के आढ़ार पर है इस व्यक्ती का नाम है शरत चंडर रेडि जैसे ही उन्होंने कहा कि मैं अर्विंद केजरीवाल से मिला नहीं उनको तुरंत अगले दिन एडी द्वारा गिरफतार कर लिया गया शरत रेड़ी जी कहते हैं कि मेरी उनसे शराब घोटाले पे बात भी हुई और जैसे ही शरत रेड़ी ये कहते हैं उनको जमानत भी मिल जाती है एडी के दौरा मैं प्रभान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को चैलेंज कर रही हूँ मैं उनके राइट हैंड इन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट को चैलेंज कर रही हूँ दिल्ली के तथा कथित शराब घोटाले में दो साल से सीबी आई और एडी की जाँच चल रही है इस दो साल में बार बार चाहे लोवर कोट हो चाहे हाई कोट हो चाहे सुप्रीम कोट हो एक सवाल बार बार उठा है कि मनी ट्रेल कहा है पैसा कहां गया ऐसा कहा गया कि शराब को और कारोबारियों को मुनाफ़ा पहुँचा बहुत जादा मुनाफ़ा पहुँचा लेकिन अगर उन्हें मुनाफ़ा पहुँचा तो उन्होंने किसको रिशुद दी उन्होंने किसको पैसे दिये क्योंकि दो साल की जाँच के बाद, सैक्डों रेड के बाद, हजारों लोगों को क्वेश्चन करने के बाद आम आदमी पार्टी के किसी भी नेता, किसी भी मंत्री, किसी भी कारेकर्था के पास से एक रुपे की भी प्रोसीड्स ओफ क्राइम की रिकवरी नहीं हुई आज तक आम आदमी पार्टी के किसी भी नेता के पास प्रोसीड्स ओफ क्राइम का इस मनी ट्रेल का एक रुपेया भी नहीं मिला और ये सवाल बार बार सुप्रीम कोट ने भी कोट में पूछा और अपने आदेश में भी लिखा कि मनी ट्रेल कहा है अर्विंद केजरिवाल जी को दो दिन पहले इसी तथा कथित शराब घोटाले के तहट गिरफतार किया गया अर्विंद केजरिवाल जी की गिरफतारी सिर्फ एक व्यक्ति के बयान के आधार पर है ये व्यक्ति कौन है इस व्यक्ति का नाम है शरत चंद्र रेड़ी शरत चंद्र रेड़ी और अबिंदो फार्मा करके एक बहुत बड़ी दवाईयां बनाने की कंपनियों के मालिक है इनके पास कई और कंपनिया भी हैं जिसमें से दो प्रमुक कंपनिया हैं एपी एल हेल्थ केर और यूजिया फार्मा शरत चंद्र रेड़ी जी को भी दिल्ली की एकसाइस पॉलिसी में शराब के कुछ दुकाने मिली उनको कुछ जोन मिले शरत चंद्र रेड़ी को 9 नवंबर 2022 को क्वेश्चनिंग के लिए बुलाया गया और शरत चंद्र रेड़ी ने साफ साफ कह दिया कि मैं कभी अर्विंद केजरीवाल से मिला नहीं मेरी उनसे कोई बात नहीं हुई मेरा आम आदमी पार्टी से कोई लेंदेन नहीं जैसे ही उन्होंने कहा कि मैं अर्विंद केजरीवाल से मिला नहीं उनको तुरंत अगले दिन एडी द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया कई महीने जेल में रहने के बाद एक दिन शरत रेड़ी जी ने अपना बयान बदल लिया शरत रेड़ी जी कहते हैं कि मैं अर्विंद केजरीवाल जी से मिला भी शरत रेड़ी जी कहते हैं कि मेरी उनसे शराब घोटाले पर बात भी हुई और जैसे ही शरत रेड़ी ये कहते हैं, उनको जमानत भी मिल जाती है एड़ी के दोरा लेकिन ये तो सिर्फ बयान है, पैसा कहां है, मनी ट्रेल कहां है क्योंकि बीजेपी और उनका राइट हैंड इंफोर्समेंट डिरेक्टरेट तो बार-बार क्या रहे है कि शराब गोटाले में पैसा बना और शराब के दुकानदारों ने इस पैसे को भरष्टा चार में इस पैसे को रिश्वत के तौर पे दिया लेकिन ये तो शरत चंद्रेड़ी का सिर्फ बयान है, जिसके आधार पर अर्विंद केजरीवाल को गिरफतार किया गया है मनी ट्रेल कहा है? मैं बताती हूँ आपको के मनी ट्रेल कहा है? ये है मनी ट्रेल शरत चंद्रेड़ी की कंपनियों द्वारा दिया गया इलेक्टोरल बॉंड्स में भारतिय जनता पार्टी के बैंक अकाउंट में पैसा आज ये मनी ट्रेल पूरे देश के सामने आ गई है के शरत चंद्र रेड़ी और अबिंदो फार्मा का मालिक एपी एल हेल्थ केर का मालिक यूजिया फार्मा का मालिक शराब का कारोबारी उसने साड़े चार करोड रुपे के इलेक्टोरल बॉंड्स दिये एक्साइस पॉलिसी के बनने के दौरान भारतिय जनता पार्टी को उसके बाद गिरफ्तार होने के बाद 55 करोड रुपे के इलेक्टोरल बॉंड्स दिये भारतिय जनता पार्टी को तो जिस मनी ट्रेल की पिछले दो साल से तलाश हो रही थी आज वो मनी ट्रेल सामने आ गई है कि आखिर कर शराब के कारोबारियों ने पैसा किसको दिया, पैसा कहां गया और पैसा कब गया तो अब मैं प्रभान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को चैलेंज कर रही हूँ, मैं उनके राइट हैंड इन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट को चैलेंज कर रही हूँ कि आज शराब घोटाले की मनी ट्रेल मिल गई है, सारा पैसा भारतिय जनता पाटी के बैंक अकाउंट में गया है तो इन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट भारतिय जनता पाटी को आरोपी बनाए और इन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट भारतिय जनता पाटी के राश्च अध्यक्ष जेपी नड़्डा को गिरफतार करे क्योंकि अब पहली बार एकसाइस पॉलिसी के मामले में आधिकारिक मनी ट्रेल सामने आ गया है और ये मनी ट्रेल सीधा शराब के कारोबारियों से भारतिय जनता पाटी के बैंक अकाउंट में गया